आज के ठीक 200 वर्ष पहले मेंडल का जो जन्म हुआ था वो एक पेजेंट फैमिली में हुआ था, किसान जो कृषि का कार्य करते हैं ऐसे परिवार में हुआ था। और उनके जन्म का स्थान जो था मोराविया था और वो ईयर था 1822, आज है 2022, ठीक 200 साल पहले। और अपने जन्म के ठीक 21 साल के बाद 21 इयर्स लेटर 1843 में उन्होंने ब्रन सोसाइटी को ज्वाइन किया एज ए मॉन्क, जो एक विशेष रिलीजियस कम्युनिटी को बिलोंग करते थे। और वहाँ पर वो कुछ दिन एज टीचर भी काम किए। जिस समय मेंडल ब्रन सोसाइटी में ज्वाइन किए थे वो दौर था चार्ल्स डार्विन का भी। चार्ल्स डार्विन जो है 1809 से लगाकर 1882 तक सरवाइव किए, मतलब ठीक इनसे दो साल दो साल पहले उनकी डेथ हुई। और चार्ल्स डार्विन भी उस समय ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के बारे में खोज रहे थे कि कैसे नई स्पीसीज की ओरिजिन कैसे होती है, कैसे स्पीसीज बनती हैं। और उस समय साइंस का बहुत डेवलपमेंट नहीं था, जानकारियाँ बहुत कम थीं। मेंडल से पहले डार्विन ने ये प्रपोज किया कि पूरी बॉडी से जेम्यूल्स आते हैं, या जिनको उन्होंने कहा पेंजीन्स आते हैं पूरे बॉडी के सभी ऑर्गन से, और वो जेम्यूल्स आके या वो पेंजीन्स आके सेक्स ऑर्गन्स में कलेक्ट होते हैं और वहाँ पर वो गैमीट्स फॉर्मेशन करते हैं। और वो गैमीट्स जो हैं फर्टिलाइजेशन के द्वारा वो फ्यूज करके फिर वही पेंजीन्स फिर नए ऑर्गेनिजम्स को बनाते हैं और वही कैरेक्टर्स डेवलप करते हैं जो पेंजीन्स आए रहते हैं। उसी दौरान मेंडल भी अपना कार्य थोड़ा शुरू कर दिए थे और मेंडल का बहुत इंटरेस्ट था हाइब्रिडाइजेशन में, प्लांट हाइब्रिडाइजेशन में अपने अति इंटरेस्ट के कारण वो कुछ काम करते जा रहे थे। तो मेंडल जो थे करीब कुछ दिन मॉन्स्ट्री में काम करने के बाद दो वर्ष के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ वियना चले गए और उन्होंने वहाँ पर नेचुरल हिस्ट्री और मैथमेटिक्स में अपनी स्टडी किया और उन्होंने एक सर्टिफिकेट एग्जाम पास करने की कोशिश किया टीचर होने के लिए, लेकिन उसमें वो फेल कर गए। तो फेल हो गए तो सर्टिफिकेट नहीं मिली। फिर आए अपनी ब्रन सोसाइटी में और फिर उसने वहाँ पर वो एज प्रीस्ट काम करने लगे। वहाँ पर फिर टीचर हो गए उस सोसाइटी में और जो उनको अपना समय मिलता था समर में, वो अपने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स करते थे प्लांट्स के ऊपर। मेंडल ने जिस प्लांट को चुना वो गार्डन पी थी। ये ऑर्नामेंटल पी होती है, पी आप समझ रहे हैं, मटर जो होती है। सब मिला के 34 वैरायटीज गार्डन पी की मिली, जिसमें से उन्होंने 22 वैरायटीज को सेलेक्ट किया। उन 22 वैरायटीज में उनको क्लियर कट डिस्टिंक्शन था करेक्टर्स में, और वो कॉन्ट्रास्ट भी रखते थे। जैसे कोई चीज़ छोटी थी पौधा तो बड़ा भी पौधा था, तो इस तरह से उन वैरायटीज़ में कॉन्ट्रास्ट उनको देखने को मिला। शीट का शेप था या फ्लावर का कलर था, इस तरह से उनको बहुत अच्छे कॉन्ट्रास्ट मिले। और 22 वैरायटीज़ के साथ उन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट शुरू किया और एक खास कंक्लूजन पर पहुँचे। तो मेंडल जब अपने कंक्लूजन पर पहुँचे तो उस समय उन्होंने उस ब्रन सोसाइटी में एक पॉपुलर लेक्चर उन्होंने डिलीवर किया, और वो पॉपुलर लेक्चर जो था वो इंटाइटल्ड था एक्सपेरिमेंट्स इन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन। वो उस कम्युनिटी के सामने अपने उस पेपर को उन्होंने पढ़ा, नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी जो वहाँ की थी ब्रन की, और वो पॉपुलर लेक्चर पढ़ा तो उन्होंने, और वो फिर उसकी ब्रन सोसाइटी के एनुअल प्रोसीडिंग में वो पब्लिश भी हुई। और इतने इम्पॉर्टेंट कंक्लूजन्स को उस समय की जो साइंटिफिक कम्युनिटी थी उसको ओवरलुक करी, उसको कोई मान्यता उस समय की साइंटिफिक कम्युनिटी ने नहीं दिया। और जिस समय मेंडल ने अपना वर्क किया था उस समय क्रोमोसोम के बारे में तो पता हो गया था कि क्रोमोसोम होता है, लेकिन मायोसिस के बारे में नहीं पता था कि कैसे मायोसिस होती है, और जीन्स के बारे में भी उस समय पता नहीं था। जीन का नाम जो है, जॉनसन ने 1909 में पहली बार जीन का नाम दिया, बेंजर ने इसके फाइन स्ट्रक्चर को बताया। और जो टर्म genetics है वो पहली बार कॉइन किया गया, नाम दिया गया बेटसन के द्वारा 1906 में। तो genetics क्या है? genetics जो है एक साइंस है हेरिडिटी और वेरिएशन की। हेरिडिटी मतलब जो हम अपने पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं। वेरिएशन क्या है? जो हम अपने पेरेंट्स से थोड़ा वेरी करते हैं, जो थोड़ा डिफरेंट होते हैं। तो ये genetics जो है ये साइंस है हेरिडिटी और वेरिएशन की। जीन क्या है? जीन एक डीएनए का सेगमेंट है जो कैरेक्टर वियर करता है। लेकिन मेंडल के समय जीन के बारे में भी नहीं जाना गया था। मेंडल ने फंडामेंटल लॉज ऑफ इनहेरिटेंस दिया, और मेंडल ने यह भी बताया कि डार्विन के द्वारा जो प्रपोज था कि जो कैरेक्टर्स हैं वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को ट्रांसमिट होते हैं, ऐसा भी नहीं होता है। तो उन्होंने कहा मेंडल ने कि जो कैरेक्टर्स एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को जो इनहेरिट होते हैं वो बहुत डिस्क्रीट पार्टिकल्स के द्वारा होते हैं, और वो डिस्क्रीट पार्टिकल्स को मेंडल ने कहा कि ये कैरेक्टर हैं या मर्कमल उस समय कहा गया अपनी वहाँ की भाषा में, कैरेक्टर्स और मर्कमल। इसको इंग्लिश में जब ट्रांसलेट किया गया तो ये आया फैक्टर्स या डिटर्मिनेंट्स, तो उसी को फैक्टर्स कहे उस समय या डिटर्मिनेंट्स कहे। उस समय जीन के बारे में कोई जानकारी नहीं थी, तो ट्रेट कहिए, फैक्टर कहिए, डिटर्मिनेंट्स कहिए, यही डिस्क्रीट पार्टिकल्स एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को कैरेक्टर्स को कैरी करते हैं। मेंडल ने अपना जो पॉपुलर लेक्चर वहाँ की नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में पढ़ा, वो ईयर था 1865 का, और 1865 में तो उन्होंने अपने पॉपुलर लेक्चर को पढ़ा सोसाइटी के आगे, और वो पब्लिश हुआ 1866 में। लेकिन जब मान्यता ही नहीं मिली उस समय तो वो बिल्कुल ऑब्स्क्योर हो गया, वो बिल्कुल कूड़ेदानी में समझिए कि एक तरह से वो फेंक दिया गया, पड़ा रहा ऐसे। इसके बाद तीन साइंटिस्ट्स जो कि अलग-अलग कंट्रीज़ के थे और वो भी अपने वर्क कर रहे थे, उन तीनों का नाम था ह्यूगो डिवरीज, कॉरेंस और टसरमॉक। इन लोगों ने इंडिपेंडेंटली अपना वर्क किया और वर्क करने के बाद वो अपना पेपर पब्लिश करना चाह रहे थे। एक, अ, अंतर और है कि मेंडल कोई पेपर नहीं लिखे थे कि पेपर हमें पब्लिश करना है, नहीं, मेंडल ने अपना पॉपुलर लेक्चर दिया था और इन लोगों ने, इन तीनों ने अपना पेपर लिखा और उस पेपर में, अ, आप जानते हैं कि पेपर लिखने के लिए बहुत सारे रेफरेंस कलेक्ट करने पड़ते हैं और देखना पड़ता है कि इसके पहले क्या काम हुआ है। तो जब उन लोगों ने लिटरेचर कंसल्ट करना शुरू किया तो इन्होंने देखा कि अरे मेंडल ने तो इसे 1865 में ही, अ, अपने सोसाइटी में पब्लिश कर दिया है। आप एक बात और जानिएगा कि मेंडल ने कोई लॉ खुद नहीं दिया। मेंडल के जो की जो फाइंडिंग्स थी उसको लॉज के रूप में इन तीनों साइंटिस्ट ने दिया कि ये मेंडल का फर्स्ट लॉ है और ये मेंडल का सेकेंड लॉ है। कहीं-कहीं स्टूडेंट्स, आ, बहुत जगह हम देखते हैं और बहुत सारी बुक्स में भी, छोटी बुक्स में भी लिखा रहता है कि मेंडल के थ्री लॉज हैं। नहीं, मेंडल के सिर्फ दो लॉ हैं। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन पहला और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट दूसरा। मेंडल के दो ही लॉ हैं और कहीं-कहीं तीसरा लॉ जोड़ देते हैं कि law of dominance. Law of dominance कोई लॉ नहीं है। करीब, अ, मेंडल के इस तरह से अपने पॉपुलर लेक्चर देने के बाद करीब थर्टी इयर्स पास हो गए और वो ऐसे ही पड़ा रहा। तो उसको नाइनटीन हंड्रेड में इन तीनों ने लॉज के रूप में फॉर्मुलेशन किया कि ये मेंडल का फर्स्ट लॉ है और ये मेंडल का सेकेंड लॉ है।